Hello फ्रेंड्स, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं peacemaker के सीजन टू से रिलेटेड आई हुई कई सारी कंफ्यूजन के बारे में, जिसे लेकर के डेफिनेटली आप भी बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज भी होंगे, क्योंकि जेम्स गन जो Twitter पर अपने हाथ चलाने से नहीं रोकते, जिसके बाद कुछ जो हेटर्स होते हैं खास करके जैक स्नाइडर के वो टट्टे, जिन्हें जैक स्नाइडर टट्टी भी बना करके दे दे तो उनके लिए बेस्ट है। ये बात फिर से रिपीट करके बोल रहा हूँ, कान में डाल करके सुन लो, भले से ही उन्हें मेरी इस बात से कितना भी ज्यादा बुरा क्यों ना लगे, लेकिन जो सच है रीबल मून टट्टी फिल्म है तो टट्टी है। बाकी जैक स्नाइडर पर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने का हक बनता है, जिस पर मैं जल्दी काम करके आपको वो वीडियो भी दे दूंगा। लेकिन खैर यहाँ पर बात चल रही है peacemaker के सीजन टू से रिलेटेड, जिस पर अब आगे बढ़ने से पहले बनती है मेरी छोटी मोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो जैसा कि आपको यही बात पता ही होगी कि Twitter या फिर कह लो एक्स पर जेम्स गन बहुत ही ज़्यादा एक्टिव रहते हुए कई सारे पंगे भी लेते हैं और कई सारे सोर्सेस की बैंड भी बजाते हैं। लेकिन अगर फैंस उससे जेन्युइन क्वेश्चन पूछे तो उसका रिप्लाई देते हुए जेम्स गन कभी-कभी कुछ अच्छी बातें भी बता देते हैं। और peacemaker के सीजन टू से रिलेटेड उन्होंने जब बात फिलहाल तो ऑडियंस को अभी ही कंफर्म कर कर बता दी है, वो एक अच्छा पॉइंट भी है और फिर कहूंगा जनरल ऑडियंस के लिए बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग भी, जो अभी के लिए तो डेफिनेटली आपको लग ही रहा होगा, लेकिन हाँ उसी को सुलझाने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप भी बिल्कुल कंफ्यूज ना रहे। जिसमें पहली बात तो ये कि सीजन वन की काफी अच्छी सक्सेस के बाद एच बी ओ मैक्स वालों ने डेफिनेटली सीजन टू की ग्रीन लाइट दी थी, लेकिन जबकि DCU जो पूरी तरीके से रिबूट की स्टेज में है, तो एक्वामैन फिल्म के बाद उन्होंने अपने इस कारनामे को पूरी तरीके से शुरू करते हुए सुपरमैन लेगेसी के नाम चेंज करने के साथ साथ उस फिल्म के प्रोडक्शन को भी शुरू कर दिया। ऊपर से क्रिएचर कमांडो और पेंगुइन जैसे एल्स वर्ल्ड की सीरीज हमें इस यूनिवर्स में देख करके फिलहाल तो फैंस को सेटिस्फाई किया जाएगा। लेकिन बात की जाए peacemaker season 2 को लेकर, तो काफी लोग इसी बात को लेकर के कंफ्यूज थे कि जेम्स गन इस सीरीज को अपने डीसी के यूनिवर्स में किस तरीके से मर्ज करने वाले हैं। और फिर क्या, सबसे पहले अपडेट निकल कर आ गई इसके प्रोडक्शन की कि इसका प्रोडक्शन जो कि खुद उनकी वाइफ ने कंफर्म किया है कि समर तक शुरू कर दिया जाएगा। क्योंकि कहानी की बात की जाए तो जेम्स गन ने ऑलरेडी कहानी कोविड में बैठ करके चीटिंग करते हुए लिख ली थी, भले से ही राइटर स्ट्राइक क्यों ना चल रही हो, लेकिन उन्होंने अपनी कहानी स्टूडियो को नहीं बेची थी, ऐसे ऊपरी तौर पर बात बताई जाती है। लेकिन सच क्या है वो बात आप सभी को पता है। तो उससे हटकर जब उन्होंने जल्दी से peacemaker season 2 पर अपना काम शुरू कर दिया तो सबसे पहली चीज उनके दिमाग में भी आई थी कि इसके यूनिवर्स को लेकर के वो DCEU से DCU में कैसे डाले, क्योंकि सीजन टू का एंड ही हमें उस बात की हिंट नहीं बल्कि पूरी पूरी कंफर्मेशन दे देता है कि सीजन वन उसी DCEU के यूनिवर्स में कनेक्टेड है। लेकिन जब एक फैंस ने ट्वीट करके पूछा कि सीजन टू को कैसे आगे बढ़ाया जाएगा, तो जेम्स गन ने क्लियरली ये बात कंफर्म कर दी कि सीजन टू अब DCU के यूनिवर्स का हिस्सा है, DCEU का बिल्कुल भी नहीं। और उसी के साथ साथ उन्होंने कंफर्मेशन ये भी दे दी कि सीजन वन जो अगेन DCEU के यूनिवर्स में आता है तो सीजन टू उसके यूनिवर्स में नहीं आ रहा। और फिर क्या था, इसी बात से बहुत लोग काफी ज्यादा कंफ्यूज हो गए। इसके अलावा कहा यह भी जाता है कि डेडलाइन वालों का पूरा आर्टिकल भी है, जिस डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि मेरे पास सोर्स की इन्फॉर्मेशन है। लेकिन अगर उस आर्टिकल की बात करें तो सीजन वन की, वो कहते हैं ना कि कुछ प्रेजेंस इसके सीजन टू में भी रहेगी, तभी जाकर के ये शुरुआत के कुछ एपिसोड्स तक सीजन वन से कनेक्ट रहेगा, उसके बाद जाकर के सीधे DCU में आ जाएगा। यानी शुरुआत के दो एपिसोड उससे कनेक्टेड और फिर बाकी के पूरे एपिसोड समझ जाओ। ऐसी ही कुछ बताने की बात की जा रही है। लेकिन देखा जाए तो मॉर्टल कॉम्बैट की थियरी भी निकल कर आई है, जिसमें आपने हाल ही में देखा होगा कि होमलैंडर के साथ साथ peacemaker का कैरेक्टर भी इंक्लूड किया गया है, इसके अलावा ओमनी मैन भी। और उन सबको उस गेम में कैसे लाया गया, तो एक्लिस नाम का विलन है जो कि अपने जादू से उन्हें उनके यूनिवर्स से निकाल करके मॉर्टल कॉम्बैट के यूनिवर्स में ले आया। तो थियरीज ये भी कहती है, जिस पर फिलहाल तो मैं उतना ज्यादा बिलीव नहीं करता, लेकिन मुझे यही बात बताई गई है कि इस यूनिवर्स को लेकर के जो सीजन टू का टैग है अभी के लिए तो उसी को रखा जाएगा, लेकिन जब ऑफिशियली सीरीज हमारे सामने आ जाएगी तब उसे लेकर के कुछ अलग किया जाएगा, क्योंकि सीजन टू का टैग लिटरली बहुत ज्यादा कंफ्यूज करता है, वो भी खास करके डीसी यूनिवर्स में आ जाने के बाद, जिससे कि अगर जेम्स गन को ये जो काफी अमेजिंग इसमें जो कैरेक्टर्स है उन्हें खुद ही के यूनिवर्स में लेकर आना है <clears throat> वाइफ को भी लेकर, तो हाँ वो कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए तो ये बात ऑफिशियली कंफर्म है, जो मैं अभी आपको बार बार रिपीट करके नहीं बताऊंगा, पूरा वीडियो बना दिया है। बाकी बात की जाए जनरल ऑडियंस की, तो जनरल ऑडियंस को लेकर के आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जहां हमने नोवे होम में जेके सिमंस के कैरेक्टर को देख लिया था, यानी कि हजम कर लिया था, तो peacemaker के सीजन टू को भी लेकर के कुछ उसी तरीके की सिचुएशन होगी, इस बात की गारंटी मेरी। और अगर रीजन की बात की जाए तो सीजन वन ही इतना ज्यादा सिंपल और काफी अच्छी स्टोरी, कैरेक्टर बिल्डअप जो सब कुछ प्रेजेंट करता है, उसे तो मास से लेकर के क्लास सभी ऑडियंस एंजॉय करती है। तो हाँ, सीजन टू के पेस को भी बिल्कुल वैसा ही रखा जाएगा, यानी बिना किसी कंफ्यूजन के एक सिंपल सी सीरीज DCU के यूनिवर्स में खुद का कमबैक करेगी। क्योंकि जिस तरीके से सुपरमैन फिल्म का जो प्रोडक्शन शुरू हुआ है तो इसका भी उसी की फिल्मिंग के साथ साथ आगे बढ़ने वाला है। ऐसे में देखा जाए तो एक और बात क्लियर हो जाती है कि DCU के यूनिवर्स को लेकर के प्रोडक्शन की काफी ज्यादा बाढ़ आने वाली है, क्योंकि कंटेंट ऑलरेडी लिख कर रख लिए गए हैं। और हाँ, वर्ल्ड बिल्डिंग और बाइबल तो तैयार कर कर रखी ही गई है, जिस पर बस उन्हें अब आगे बढ़ते हुए हम फैंस को ऐसे ही एक से एक कंटेंट देने हैं, जिन सब पर अब फिर क्या बनती है आपकी राय, जो आप मुझे कमेंट में लिख करके बता सकते हैं। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.
You're still here. It's over. Go home.